हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम लेकर आए हैं आपके लिए बहुत ही टेस्टी नाश्ता जो कि ब्रेड के एजिस से बनाकर तैयार किया है। इसको बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और कुरकुरा बनकर तैयार होता है। घर पर जब भी सैंडविच बनाएं तो एजिस तो निकालने ही पड़ते हैं और इन एजिस को कोई भी खाना पसंद नहीं करता। तो आज हम इन बचे हुए एजिस का इतना टेस्टी नाश्ता बनाने वाले हैं कि सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है दो चमचे बेसन, रेड चिली फ्लेक्स, धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और थोड़े सा हमें इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड कर देना है और फिर इसका पानी डालकर अच्छे से एक पेस्ट बनाकर रेडी कर लेना है। तो जैसा पेस्ट हम पकौड़ी बनाने के लिए रेडी करते हैं ना, उसी तरीके से हमें ये पेस्ट बनाकर रेडी कर लेना है। आप देख सकते हैं इसमें अभी थोड़ी सी गांठें हैं, तो हम इसको थोड़ी सी देर के लिए ढककर रख देंगे रेस्ट करने के लिए। पाँच मिनट बाद जब हम इसको देखेंगे तो इसकी गांठें ख़त्म हो जाएंगी। तो आइए चेक कर लेते हैं। तो देखिए इसकी गांठें काफ़ी हद तक घुल गई हैं। इसको अच्छे से फेंट लेंगे जिससे कि इसकी गुठलियाँ सारी ख़त्म हो जाएंगी। तो जब हमारा बैटर अच्छे से तैयार हो जाए तो अब हम लेंगे एजिस और एजिस को इसमें अच्छे से डिप कर देंगे और गरम-गरम तेल में इसको तल लेंगे और हमारा बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। तो आइए तेल को गर्म होने के लिए रख देते हैं और जब तेल अच्छे से गर्म हो तभी हम इसमें एजिस को डालेंगे। तो बारी-बारी से सभी एजिस को इस तेल में डाल देंगे और अच्छे से फ्राई कर लेंगे और इसको अल्टा-पल्टी भी ज़रूर करते रहिए जिससे कि इसका कलर अच्छा सा गोल्डन ब्राउन हो जाए और ये दोनों तरफ से सिक जाए। तो है ना बहुत ही आसान recipe. अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। I hope ये नाश्ता देखकर आप कभी भी ब्रेड के एजिस को फेंकेंगे नहीं और इसी तरीके से उसको यूज़ में लेंगे। तो उल्टा पलटी करते रहिए और इनको सुनहरा होने तक तल लीजिए। ये देखिए इनका कितना अच्छा कलर आया है और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनकर तैयार हुए हैं। ये नाश्ता बच्चों को तो पसंद आने ही वाला है, घर के सभी बड़ों को भी ये पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स आ गया ना मुंह में पानी। ये कितना टेस्टी और क्रंची बना है, आप इसकी आवाज़ सुन सकते हैं। जिसे भी आप ये नाश्ता खिलाएंगे कोई कह ही नहीं पाएगा कि आपने ब्रेड के एजिस से बनाकर तैयार किया है। ऐसी ही टेस्टी और इजी recipe हम आपके लिए लाते रहेंगे। Please like, share and subscribe. Thank you for watching.